लाल बिंदी गोल ऐसे लगाती है वो चांद को मानू कितना जलाती है वो औरत के मात्ये पर लगी लाल बिंदी उसकी रूप सिंगार में चार चांद लगा देती है मात्ये की बिलिया से चेहरा खिल जाता है और रूप निखर जाता है लाल बिंदी का अपना अलग सौंदर होता है लाल रंग इस्त्रित्तु का प्रतीक है और इसलिए लाल बिंदी आत्म विश्वास के साथ साथ जिंदगी में प्यार और खुशियां भी लेकर आती है हिंदु धर्म में दोनों भवों के बीच माती पर इस सजावट निशान को बहुत महत्तो देते हैं इसे टीका, सिंदूर, तिलक, कुम-कुम आदी के नाम से भी जाना जाता है बिंदी माती पर अलंकरण के रूप में लगाई जाती है माती पर लाल बिंदिया, शादी का सुप संकेत और बिवाहित होने का तता सामाजिक पवित्रिता का संकेत देता है भारती दुलन, जिब पती की घर की दहलीच पर कदम रखती है और नए परिधानों और गहनों में लिप्टी हुई अपने माते पर लाल बिंदी लगाती है जिसे समरद्धी का प्रतीक माना जाता है लाल बिंदी का अपना अलग महत तो भी है भाओं के बीच लाल कुमकुम मानो सरीर में उर्जा बनाए रखने और एकागरता को दर्शाता है लाल बिंदिया शुबता और सववाग्य का प्रतीक भी माना जाता है पारंपरिक बिंदी लाल रंग की सिंदूर या कुमकुम से लगा जाती है लेकिन बदलते फैशन में महलाएं कई डिजाइन की बिंदी धारन करती है और श्टीकर बिंदी का यूज करती है दच्छ भारत में गल्स बिंदी लगाना प्रसंद करती है जबकि भारत के अन हिस्तू में या विवाहित महिला का विशेशा दिकार माना गया है झाल झाल